नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, मैं Poonam Rathod Vasudev school group YouTube channel में आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। कक्षा सात, विषय हिंदी, द्वितीय सत्र, लेक्चर नंबर दो। तो मित्रों, हमने देखा कि पहले लेक्चर में हम लोगों ने अंदाज अपना अपना, जो आपका दसवां चैप्टर है, पेज नंबर फिफ्टी नाइन पर दिया गया है, वो देखा। तो आज हम आगे वो चैप्टर देखेंगे। हमने एक किस्सा देखा था, दिमागी दौड़। भावेश भाई नामक जो वकील थे, उसका हमने किस्सा देखा था। तो उसमें क्या हुआ था, भावेश भाई और उनका परिवार चार दिन के लिए अंबाजी गए थे और पीछे से उसके घर और बाग बगीचे की जो हालत हुई थी, उस पर हमने अंदाज लगाया था ना आप लोगों ने। हाँ तो मैंने आपको होमवर्क में दिया था लिखने के लिए, क्या आपने अंदाज बन लगाया है, अपना अपना अंदाज, अपने तरीके से क्या सोचा है, वो मैं, मैंने आपको दिया था, तो आप लोगों ने होमवर्क किया होगा। तो चलो मैं दोस्तों, आज हम 59 वही पेज पर जो दूसरा किस्सा दिया गया है वो देखेंगे, दिमागी दौड़ वाला। बराबर। परेश भाई किसान है, उस उनकी पत्नी हिरल बहन नर्स है। आज हम हमको परेश भाई का किस्सा दिया गया है। दूसरा किस्सा है वो परेश भाई का है, वो किसान है, किसान यानी कि खेडूत, खेती करने वाला। उनकी पत्नी हिरल बहन नर्स है। उनकी पत्नी जो है हिरल बहन, वो नर्स है। एक दिन सुबह सुबह हिरल बहन ने पानी के नल के नीचे जल्दबाजी में एक मटका रखा। एक दिन सुबह सुबह पानी भरने के लिए हिरल बहन ने पानी का मटका नल के नीचे रखा जल्दबाजी में। हमें पता ही है कि जल्दबाजी होती है ना सवेरे सवेरे घर के कामों के लिए। बाद में नल चालू किया और रसोई घर में चाय बनाने चली गई। रसोई घर में यानी कि रसोड़े में, गुजराती में रसोड़ा बोलते हैं, रसोई घर में चाय बनाने चली गई। चाय बनाने के बाद जब वापस आकर देखा तो मटका खाली था, और वापस आकर देखा तो मटका खाली था, उसमें पानी नहीं था। हिरल बहन अपने आप पर हंसने लगी। उसमें पानी नहीं था, उसने तो नल चालू किया था। हिरल बहन अपने आप पर हंसने लगी। तो मेरे समझदार दोस्त, अब आप ही बताइए कि ऐसा क्या हुआ होगा। तो आप सोचिए मित्रों, क्या हुआ होगा, अपना अंदाज लगाइए आप सब लोग। तो चलो देखते हैं। हिरल बहन के मटके में पानी नहीं आया क्योंकि क्या हुआ होगा, तो हम अपने अपने अंदाज में क्या क्या सोच सकते हैं वो हमें देखना है, जवाब देखना है। नल में पानी बंद हो गया होगा, मटके में दरार होगी, मटके के पेंद में छेद होगा, मटका ठीक नल के नीचे नहीं रखा होगा, मटके पर गलती से ढक्कन रख दिया होगा, यानी मटका उल्टा होगा।
देखो, हमने छह तरीके से अंदाज लगाया अपनी सोच के बारे में। एक तो एक कारण है मतलब नल में पानी बंद हो गया होगा, टंकी पूरी हो गई होगी, खाली हो गई होगी, तो नल में से पानी आना बंद हो गया होगा। दूसरा है मटके में दरार होगी, मटके में दरार पड़ी होगी। तीसरा है मटके के पेंद में छेद होगा, बराबर। मटका ठीक से नल के नीचे नहीं रखा होगा, मटका है वो ठीक से नल के नीचे नहीं रखा होगा, इधर इधर हो गया होगा। मटके पर गलती से ढक्कन रख दिया होगा। हम ये भी सोच सकते हैं ना कि गलती से उसने जल्दबाजी में मटके पर ढक्कन रख दिया होगा, या तो मल्टा मटका है वो उल्टा रखा होगा। ये सारे कारण है अपने अपने सोच के, वह अपने अपने अंदाज। हमें अंदाज लगाना है। हमने जो किस्सा सुना कि हिरल बहन ने नल चालू किया, पानी के नल के नीचे जल्दबाजी में मटका रखा और नल चालू किया और रसोई घर में चाय बनाने चली गई। जब वापस आकर देखा तो नल मटका खाली था। तो ऐसा क्यों हुआ होगा? हमें अपनी अपनी सोच बतानी है। तो ये जो मैंने छह कारण बताए वो, और आपको जो विचार आया था, आपने जो सोचा था, वो भी आपको ये सब रफ नोट में लिखना है और एक बार फिर से इस पाठ को पढ़ना है और बाद में ये कारण है, अपनी सोच के जो विचार है वो आप सबको लिखने हैं। तो देखा ना हम सब ने यहाँ इतने इतने कारण हो सकते हैं। नल में पानी बंद हो जाना, मटके में दरार होगी, मटके के पेंदे में छेद होना, मटका ठीक नल के नीचे नहीं रखा होगा, मटके पर गलती से ढक्कन रख दिया होगा और मल मटका है वो उल्टा रखा होगा। तो ये हमारी अपनी अपनी सोच के जो विचार है वो हमने यहाँ रजू किए हैं। तो चलो मित्रों, अब पेज नंबर सिक्सटी पर आइए। सेजल दो गमले लाई। गमला यानी कि जो हम गुजराती में उसे कुंडा बोलते हैं, वो गमला, पौधे लगाने का गमला। उनमें तुलसी के पौधे थे, पौधा यानी छोड़ तुलसी के पौधे थे, बराबर। दोनों पौधे लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई में एक समान ही थे। दोनों पौधे थे वो लंबाई में, चौड़ाई में और ऊंचाई में सेम ही थे, सर समान है थे। एक महीने के बाद दूसरे गमले का पौधा बड़ा हो गया। दूसरा दूसरे गमले का पौधा था वो बड़ा हो गया, जबकि पहले गमले का पौधा अब भी इतना ही था। जबकि पहले गमले का पौधा था उसका विकास नहीं हुआ था, वो इतना ही था कि जितना एक महीना पहले, जितना एक महीने महीने पहले लाई थी सेजल तब था उतना ही था।
एक गमले का, और दूसरे गमले का पौधा था वो बड़ा हो गया था। तो दो पौधे लाई थी सेजल, बराबर? उसमें तुलसी के पौधे थे। दोनों पौधे लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई में एक समान ही थे। एक महीने के बाद दूसरे गमले का पौधा बड़ा हो गया। तो दोस्तों विचार करो, सोचो, अपने अपने अंदाज में सोचो, क्या हुआ होगा? जबकि पहले गमले का पौधा अब भी इतना ही था कि जितना एक महीने पहले, तो ऐसा क्यों हुआ? विचार करो कि दोनों पौधे एक ही समान थे, लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई में, और दोनों को एक सरखा पानी दिया गया, तो ऐसा क्यों हुआ? मेरे भोले भाले भेजाबाज दोस्त, ऐसा कैसे हुआ होगा? आप ही बताइए। तो आपको बताने को लिए, बताने के लिए कहा गया है, आपको सोचने के लिए कहा गया है। भेजाबाज दोस्त, देखो कहा गया है ना आपको, तो बताइए क्या हुआ होगा गमले में? तो चलो मैं आपको जवाब बताती हूँ। सेजल के पहले गमले का पौधा नहीं बढ़ा क्योंकि क्योंकि यानी कि कारण के वह गमले का पौधा प्लास्टिक का या नकली होगा। हम देखते हैं कई बार प्लास्टिक का और नकली पौधा भी आ जाता है ना, हम जब नर्सरी से ले आते हैं तो तो ऐसा होगा। दूसरा कारण है उसमें पानी की कमी रही होगी, पानी की कमी रही होगी, वो भी एक कारण हो सकता है। उसमें ज़रूरी हवा और प्रकाश नहीं मिले होंगे। हमें पता है सबको, आप सबको भी पता है कि पौधे को हवा और सूर्य प्रकाश की भी ज़रूरत होती है ना, तो पानी, हवा और सूर्य प्रकाश तीनों की ज़रूरत होती है। तो पानी के अलावा हवा और प्रकाश भी नहीं मिले होंगे, ऐसा भी हो सकता है। किसी ने पौधे को काट दिया होगा, किसी ने पौधे को काट दिया होगा, पौधे के गमले में, गमले से मिट्टी निकाल दी गई होगी, पूर्ति मिट्टी नहीं होने के वजह भी गमला, गमले का विकास नहीं हुआ होगा, ऐसा भी एक कारण है। गमले में उचित खाद नहीं डाली होगी, खाद हो जो हम खातर डालते हैं वो, और वो भी नहीं डाली होगी, तो भी ऐसा हो सकता है कि गमले का विकास ना हुआ। एक गमले का विकास होगा वो बड़ा हो गया और दूसरा गमला है वो वैसा ही वैसा ही वैसा रहा। इसलिए ये छह इसके और भी कारण हो सकते हैं। तो मित्रों आपको भी एक सोच अपनी अपनी सोच में अंदाज में कारण बताना है, तो ये भी आपको रफ नोट में लिखना है। तो दोनों किस्से और उसके कारण ये सब आप सभी आपको होमवर्क में रफ नोट में लिखना है और एक से पचास तक की गिनती भी होमवर्क में करनी है। तो मित्रों इसके आगे के जो किस्से हैं वो हम लेक्चर नंबर तीन में सीखेंगे। अस्तु, जय हिंद।